नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम देखेंगे कि 15 फिट बाई 20 फिट के घर के सुलेब ढलाई में लेबर मैटेरियल सही टोटल कितना पैसा लग जाएगा तो चली एक एक करके देखते हैं कि सीमेंट कितना बैग लगेगा, कितने रोपय का लगेगा, सैंड कितना क्यूबिक फिट लग जाएगा, कितने रोपय का लग जाएगा और इस तिरीया, कितने किलो ग्राम, कितने रोपय ओ डगएगी और इसके साथ एग्रिगेट, यानि कि गिट्टी तोटल कितना क्यूभिक फिट लग जाएगी और कितने रोपय की लग जाएगी और लास्ट में हम आपको यह भी बताएंगे कि पूरा स्लैब ढ़लाई करने का लेबर रेट कितना हुआ तो चलिए एक एक करके फुल इंफोमेशन आप से सेर करते हैं बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से बस चोटी से रिक्वेश्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक कर लिशे और यदि आप इस चैनल पर नई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर वेल आइकन प्रिस कर लिशे जिससे आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे आप देख सकते हैं कि यह हमारा 15 फिट बाई 20 फिट का हाउस प्लान है तो सबसे पहले यदि हम सीमेंट की बात करें तो पूरे स्लैब की ढलाई में 35 बैक सीमेंट लग गया तो चली हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि पूरे स्लैब की ढलाई में 35 बैक सीमेंट लग गया तो टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि 42 यानि कि 42 बैक सीमेंट हमारा लग गया तो चली हम यहाँ आप लिख लेते हैं कि total 42 बैक सीमेंट लगा और प्रजेंट टाइम में यह अपने एरिये में 1 बैक सीमेंट के प्राइस की बात करें तो 425 रूपए का 1 बैक सीमेंट हमें मिल दा है तो चली गुड़ा करके देख लेते हैं कि total कितना पैसा हो गया तो गुड़ा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 42 बैक का 17,850 रूपए हो गया slave के साथ साथ आप देख सकते हैं कि slab के नीचे कुछी तरीके से slab beam होती है तो slab beam की डालाई में 16 cubic feet यानि कि 16 cubic feet अलक से sand यानि की rate लगी तो चली दोनों का total करके लेते हैं कि total कितना cubic feet sand यानि ki rate लग गई तो total करने के बाद आप देख सकते हैं कि पूरे slab की ढलाई में 100 cubic feet send यानि की rate लगी तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं और यदि हम 100 cubic feet rate के price की बात करें तो present time में हमारे area में 75 रूपए per cubic feet के हिसाब से rate मिल रही है आपके area में क्या rate है comment box में comment करके जरूर से जरूर बताईएगा तो गुड़ा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 100 cubic feet rate का 7500 रूपए हो गया तो चलिए हम यहाँ आप लिख लेते हैं rate के बाद इदि हम aggregate यानि कि गिट्टी की बात करें तो पूरे slab की ढलाई में 126 यानि कि 126 cubic feet aggregate लग गई slab के साथ साथ आप देख सकते हैं कि slab के नीचे कुछ इस तरीके से slab beam होती है slab beam की ढलाई में 24 cubic feet aggregate अलग से लगी तो चलिए total करके देखते हैं कि total कितना cubic feet aggregate लग क्या तो टोटल करने के बाद आप देख सकते हैं कि 150 cubic feet aggregate यानि कि गिट्टी लग गई तो चेली हम यहाँ पर लिख लिखते हैं और यह दिम 150 यानि कि 150 cubic feet aggregate की price की बात करें तो present time में हमारे area में 79 रूपे पर cubic feet के हिसाब से aggregate यानि कि गिट्टी मिल रही है आपके area में जो rate है आप उसी से गुड़ा करेंगे तो गुड़ा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 11,850 यानि कि 11,850 रूपे का aggregate हो गया तो चेली हम यहाँ पर लिख लेते हैं एग्रिगेट के बाद इधे हम इस्टील की बात करें और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि slab beam में कुछ इस तरीके से steel यानि कि सरिया लगाई जाती है तो पूरे slab beam का मिलाकर 118 यानि कि 118 kg सरिया अलग से लगी और यह 188 kg जो सरिया है वो 12 mm की है और slab beam में आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से ring लगाई जाती है तो पूरे slab beam में ring लगाने पर 59 यानि कि 69 kg सरिया अलग से लग गई और यह 69 kg जो सरिया है वो 8 mm की है तो चलिए total करके देखते हैं कि पूरे slab में और इसके साथ slab beam में और slab beam में कुछ इस तरीके से जो ring लगती है सभी का मिला का total कितना kilogram सरिया लग गई तो total करने के बाद आप देख सकते हैं कि पूरे slab में 479 यानि कि 489 kilogram सरिया लग गई तो चरी हम यहाँ पर लिख लिखते हैं कि total हमारा 489 kilogram सरिया लग गई और इदे हम present time में 1 kilogram सरिया के price की बात करें तो 67 रूपे पर kilogram के हिसाब से सरिया मिल लगी है तो गुड़ा करने के बाद आप देख सकते हैं कि 479 यानि कि 489 kilogram सरिया का 32,093 रूपे हो गया तो चेलिए हम यहाँ पर लिख लिखते हैं इस तील के बाद इदे हम labor rate की बात करें तो पूरे slab धलाई का जो contract हुआ था वो 36 रूपे पर square feet के हिसाब से हुआ था तो सबसे पहले ही दे हम slab के area की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो plot का area है वो 15 feet by 20 feet का है बट आपने देखा होगा कि slab धलाई करते समय अगल वगल कुछी तरीके से slab को बाहर निकाल लिया जाता है तो यहाँ पर plot की जो लंबाई थी वो 15 feet थी बट यहाँ पर slab धलाई करते समय एक feet slab को इस तरफ निकाला गया और एक feet इस तरफ निकाला गया तो slab की जो टोटल लंबाई हुई वो 17 feet यानिकी 17 feet हो गई इसी तरीके से slab के यदि हम चौणाई की बात करें तो यहाँ पर plot की जो टोटल चौणाई है वो 20 feet है बट slab धलाई होते समय दो feet slab को बाहर की तरफ निकाला गया और एक feet जो है पीछे की तरफ निकाला गया तो यह 20 feet बढ़कर 23 feet हो गया यानि की 23 feet हो गया तो टोटल आप देख सकते हैं की 319 यानि की 391 square feet यहाँ पर slab धलाई हुई है तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं की टोटल 391 square feet slab की धलाई हुई है और एक square feet slab धालने का जो contract हुआ थेका हुआ था वो 36 रूपए पर square feet के हिसाब से हुआ था तो चलिए गुड़ा करके देख लेते हैं की total कितना पैसा हो गया तो गुड़ा करने के बाद आप देख सकते हैं की पूरे slab को धालने का जो केवल labor rate है वो 14,076 रूपए हो गया तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं तो चलिए अब हम total करके देखते हैं की 15 feet by 20 feet के घर का slab धलाई करने में cement, sand, aggregate, steel और इसके साथ साथ labor का मिलाकर total कितना खर्च हो गया तो total करने के बाद आप देख सकते हैं की 15 feet by 20 feet के घर का slab धलाई करने में labor material सही 83,379 रूपए का खर्च हो गया तो चलिए हम यहाँ आप लिख लेते हैं तो यदि आप 15 feet by 20 feet के घर का slab धलाई कराने की सोच रहे हैं तो आप यह मान के से लिए आपका 83,000 से लेकर 90,000 तक का खर्च हो जाएगा और चलते-चलते कुछ important information कि slab की धलाई करते समय यहाँ पर 1-2-3 ratio का concrete यूज हुआ था और इसके साथ slab की जो thickness थी यानि की मोटाई थी वो 5 inch थी अभी के लिए वस इतना ही अपना ख्याल लखिये और अपने ममी पापा का अपने से भी लादा ख्याल लखिये इसी भाव के साथ आप सभी से बिदा लेते हैं धन्यवाद